आज हमार टॉपिक है साइंटिफिक इंस्ट्रमेंट्स हम आज साइंटिफिक इंस्ट्रमेंट्स के बारे में बात चीट करेंगे और चांटकारी के लिए लेट्स के टिट वीडियो साइंटिफिक इंस्ट्रमेंट्स का मतलब है साइंटिफिक इंस्ट्रमेंट्स एन्वार्मेंटल साइंस, मेडिकल साइंस, सेफटी और डिफेंस और एग्रिकुल्चरल प्राक्टिस इसमें बहुत मदद करता है उस scientific instruments के बारे में आज मैं आपको बताऊंगी Stethoscope It is used by the doctors to hear the sound of heart beat or beating from the lungs जब doctor हमारे दिल या lungs में रखते हैं तो हमें समझ जाना है कि वो हमारे heart के beat करने के sound को सुनने के लिए वो हमारे stethoscope को use करते हैं Next is binoculars It is used to see distant objects by looking through the lenses बहुत दूर के चीज़ों को हम देखने पाते हैं जब हम binoculars से देखते हैं वो हमें बहुत नस्दीक से और clear से दिखाई देता है इसलिए इस चीज़ों को देखने के लिए हम binoculars का use करते हैं Next is sigma binometer It is used to see measure blood pressure of a person Sigma manometer इसलिए use होता है एक व्यक्ति के blood pressure यानी BP को मापने के लिए Sigma manometer का use करिया जाता है Microscope It is used to see very small organisms और cell under the lenses जब बहुत चोटी चीज़े हम देखने ही पाते यानि कि डानों ऐसी वैसी बहुत चोटी चीज़े हम देखने ही पाते इसे देखने के लिए हम Microscope का use करेंगे तो हमें वह बहुत ध्यान सी और बहुत अच्छे से दिखाए देते हैं Next is thermometer It is used to measure the body temperature हमारे body temperature को चेक करने के लिए thermometer का use करते हैं आजकल की office में जब हम प्रवेश करते हैं वो तभी thermometer से हमारा body temperature चेक करते हैं मेरे बापा के office में भी SIU होता है जब मेरे बापा प्रवेश करते हैं उनका भी body temperature चेक होता है Next is telephone It is used to communicate with distant people at any point of time and peace जब कोई आदमी कई दूर है हमें उनसे बात करनी है कुछ emergency है हम वहाँ जाके तो उनसे बात नहीं कर सकते तो हमें जल्दी पहुचाने के लिए वह emergency बात हम telephone का use कर सकते हैं telephone से वह बाद जट पड़ से उनके पास पहुचाती है नेक्स जान लाक्टो मीटर इट इस यूज तो मिशर दल रिलीटिव डेंसिटी ऑफ मिल्क लाक्टो मीटर हम इसलिए इस्तिमाल करते हैं हमारा दूद कित्ता फ्रेश है कित्ता प्यूर है हमें वह सब जानकारी लेनी चाहिए तो वह सब जानकारी हम कैसे लेंगे जब हम लाक्टो मीटर को इस्तिमाल करते हैं हमें पता चुलता है कि हमारा दूद कित्ता फ्रेश है या प्यूर है विंच मिल इस यूज चेक दे स्पीड ओफ विंच ये विंच मिल इसलिए इस्तिमाल होता है हमारे विंच यानि हवा के स्पीड को चेक करने के लिए हम विंच मिल का इस्तिमाल करते हैं रेडा इसलिए यूज यूज हुआ जाता है कि हम कई शिप या प्लेन में हैं तो हम उसकी प्रॉपर जगा जान सकते हैं रेडार से प्रॉपर जाता है